दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel Krishna fantasy में। एंड आज हम बात करेंगे बांग्लादेश वर्सेस अफगानिस्तान के बीच खेले जाने वाले फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच के बारे में। दोस्तों, ये मैच आपके इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी अच्छा होने वाला है, क्योंकि इस मैच में कुछ ऐसे ट्रंप प्लेयर होने वाले हैं जिनका सिलेक्शन जो है वो ना के बराबर है और वही प्लेयर आपको इस मैच में आसानी से विन करवा देगा। कौन से वो प्लेयर होने वाले हैं, साथ ही साथ में कौन सा बैट्समैन का बैटिंग करेगा, कौन सा बॉलर का बॉलिंग करेगा, सारा मैं आपको इस वीडियो में डिटेल के साथ बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, अगर बात करें हमारे टेलीग्राम चैनल के बारे में, तो हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है त्यागी, आप देख सकते हो। दोस्तों, इस मैच की जो फाइनल टीम है ना, वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। तो आपको सबसे पहले हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना है। टेलीग्राम का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो जल्दी से जाइए, लिंक पे क्लिक करिए और टेलीग्राम से जुड़ जाइए। टेलीग्राम पे मैं आपको स्मॉल लीग के साथ साथ ग्रैंड लीग की भी टीम जो है प्रोवाइड करता हूँ और अब तक मैंने ऑलरेडी पच्चीस बार ग्रैंड लीग विन कर चुका हूँ मैं, और दस करोड़ से ज़्यादा मैं फैंटेसी में विन भी कर चुका हूँ। तो ये सब आप भी कर सकते हैं, ग्रैंड लीग आप भी विन कर सकते हैं अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाते हैं। लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन में है, तो टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा। दोस्तों, आप देख सकते हो यहाँ पे मुझे बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री मिली हुई है small league head to head में, दस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री मिली हुई है small league head to head में। भाई ये फ्री एंट्री आपको भी मिल सकती है, कैसे मिलेगी? तो सिंपली आपको कुछ नहीं करना, सबसे पहले आपको MyFab11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। आप में से काफ़ी भाइयों को पता होगा कि अगर आप MyFab11 ऐप को फर्स्ट टाइम डाउनलोड करके रजिस्टर करते हो तो MyFab11 आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री देता है small league head to head में। तो बस MyFab11 ऐप को डाउनलोड कर लेना है। लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अगर आप लॉस में चल रहे हो, फ्री में बीस हज़ार विन करके पूरा लॉस कवर कर सकते हो। अगर आप ऑलरेडी प्रॉफिट में हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके और भी ज़्यादा प्रॉफिट बना सकते हो। सबसे पहले MyFab11 ऐप को डाउनलोड कर लेना है। लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से आइए, लिंक पे क्लिक करिए और MyFab11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लीजिए। दोस्तों, अगर बात करें इस मैच के लिए हमारी टीम की, तो उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है यार, जो भी भाई नए हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए तो यार यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों, आपको पता है हमेशा हर वीडियो में मैं आपको हर प्लेयर के बारे में डिटेल के साथ एक एक चीज़ बताता हूँ, तो एक छोटा सपोर्ट आप कर सकते हो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके। उम्मीद करता हूँ जितने भी भाई इस वीडियो को देख रहे होंगे आप सभी ने अब तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। बात करें अगर हमारी फैंटेसी की टीम की, तो विकेट कीपर में सबसे पहले गुरबाज का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। अगर मैं गुरबाज के बारे में हेड टू हेड में बात करूँ ना टी ट्वेंटी में, तो पाँच मैचेस इन्होंने खेले जिसमें इन्होंने मात्र तैंतालीस रन इन्होंने करे, यानी कि जल्दी विकेट अपना गवा देते जब ये बांग्लादेश के सामने खेलते। वहीं अगर लिटन दास के बारे में बात करूँ तो दोस्तों इनका भी कोई खास परफॉर्मेंस नहीं रहा हेड टू हेड में। अगर हम देखें तो सत्रह मैचेस इन्होंने खेले दोस्तों, उन सत्रह मैचेस के बारे में अगर मैं बात करूँ तो इन्होंने सिर्फ अभी तक तीन छत्तीस रन करे, एवरेज जो है इनका 22 का रहा है। लेकिन देखो दोनों ही ओपन करेंगे तो आपके लिए गेम चेंजर साबित हो सकते हैं, आप दोनों को रख सकते हो। शहजाद का मुझे लगता नहीं है कि इनको खेलने का मौका मिलने वाला है दोस्तों। बैटिंग के बारे में अगर मैं बात करूँ, नजबुल्ला जादरान का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। अब देखो नजबुल्ला के बारे में बात करें ना तो यार इनका बैटिंग ऑर्डर तकरीबन नंबर छः पे रहता है। अगर अफगानिस्तान पहले बैटिंग करे तो आप रख सकते हो, अगर अफगानिस्तान पहले बॉलिंग कर रही है तो आप ड्रॉप करके चल सकते हो। लेकिन अगर आप इनको रख रहे हो तो मैं आपको बोलूँगा अफगानिस्तान के ओपनर को आप ड्रॉप कर सकते हो, क्योंकि अगर ओपनर को रख रहे हो तो फिर मिडल ऑर्डर में आपको जो है नजबुल्ला को रखने का मुझे लगता नहीं है इतना कोई जो है यहाँ पे प्रॉब्लम होगा, फ़र्क पड़ेगा दोस्तों। ठीक है, जजाई के बारे में बात करें, जजाई मुझे लगता है वन डाउन क्या तो नंबर तीन पे खेलेंगे या फिर नंबर चार पे खेलेंगे, क्योंकि इनके पास ओपनर जो है जादरान ऑलरेडी है जो कि अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, तो ये उनसे छेड़छाड़ नहीं करेंगे। अगर हेड टू हेड में मैं इनके बारे में बात करूँ पाँच मैचेस के बारे में दोस्तों, तो इन्होंने 136 रन करे हैं और उसमें जो है 34 का एवरेज आए, तो इनका परफॉर्मेंस अच्छा रहता है बांग्लादेश के सामने। लेकिन ये परफॉर्मेंस ओपन करते हुए आए, अगर ये बंदा ओपन करेगा आप रख सकते हो, अगर नीचे खेल रहा है तो थोड़े से जो है ये डाउटफुल हो जाते, फिर शायद परफॉर्म ना करे, क्योंकि ये आते ही बड़े हिट मारते तो हिटिंग के चक्कर में तो आउट हो जाते, तो पावर प्ले में हिट मार सकते। उसके अलावा अगर पावर प्ले के बाद आते हैं खेलने तो बड़े हिट मारेंगे तो मुझे लगता है आउट हो सकते हैं। हुसैन शांतो के बारे में बात करें, वन डाउन आपको नंबर तीन पे इस मैच में खेलते हुए नजर आने वाले एक अच्छे प्लेयर है दोस्तों। अगर मैं इस ग्राउंड के बारे में बात करूं, नौ मैचेस इन्होंने खेले जहां पे ये मैच खेला जाएगा, वहां पे नौ मैचेस में इन्होंने अभी तक सौ ही रन करे और एवरेज जो है चौदह कराए, लेकिन आप ट्राई करके चल सकते हो, एक अच्छे ऑप्शन हो जाते हैं दोस्तों। ज़ादरान ओपन करेंगे और भाई क्या शानदार ये फॉर्म में चल रहा है बंदा, मुझे लगता है ज़ादरान को तो आपको रखना चाहिए, क्योंकि भाई अफगानिस्तान का ये सुपरस्टार हो सकता है फ्यूचर का, क्योंकि हर मैच में परफॉर्म करके देता है, तो आप इनको रख सकते हो। अफीफ हुसैन बैटिंग ऑर्डर आपको नंबर सात नज़र आ सकता है या फिर नंबर छः। अगर पहले इनकी टीम बैटिंग करती है आप इनको ट्राई करके चल सकते हो, अदरवाइज़ मुझे लगता है आप जो है इनको ड्रॉप करके भी चल सकते हो। बाकी हृदय आपको नंबर पाँच बैटिंग करेंगे, पहले इनकी टीम अगर बैटिंग करती है तो आप इनको ट्राई करके चल सकते हैं, अदरवाइज़ ड्रॉप करने का रिस्क आप लेके चल सकते हो। शमीम हुसैन ओपन करते हुए नजर आने वाले, रिसेंट का परफॉर्मेंस एवरेज है, लेकिन मुझे लगता है आप इनको अपनी टीम में ट्राई करके चल सकते हो, एक अच्छे ऑप्शन वैसे मुझे लगता है आपके लिए इस मैच में बन सकते हैं। फिलहाल तो मैं यहाँ से दो बैट्समैन लेके जा रहा हूँ। ऑलराउंडर के बारे में बात करें शाकिब अल हसन और मोहम्मद नबी दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट है। शाकिब इस मैच में नंबर चार खेलेंगे, नबी पाँच खेलेंगे और दोनों पूरे ओवर डाल के देते हैं। तो दोनों को आप अपनी टीम में ज़रूर रखिए, दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। मेहंदी हसन मिराज के बारे में बात करें, गेम चेंजर साबित हो सकते हैं। अगर चार ओवर पूरे डालते तो मुझे लगता है विकेट निकाल के आपको ज़रूर देके चला जाएगा ये बंदा। आप इस बंदे को अपनी टीम में लेके चल सकते हो। अगर मैं मेहंदी हसन के बारे में बात करूँ दोस्तों, अभी तक इस ग्राउंड के बारे में बात करूँ तो 20 ओवर इन्होंने इस ग्राउंड पे बॉलिंग करी है, जिसमें इन्होंने सात विकेट निकाले, तो एक अच्छा परफॉर्मेंस रहा है दोस्तों, ठीक है। तो आप इनको आसानी से रख सकते हो। करीम जन्नत मुझे डाउटफुल लग रहे हैं, फिलहाल तीन हमारे पास बेस्ट ऑप्शन हो जाते जिनको रख सकते हैं। बॉलिंग के बारे में बात करें, राशिद खान के बारे में तो बोलने की ज़रूरत ही नहीं है भाई। राशिद खान को तो आप आंख बंद करके अपनी टीम में रख सकते हो, एक अच्छे ऑप्शन है, विकेट टेकर बॉलर है जो हमेशा आपको विकेट निकाल के किसी भी कंडीशन में दे सकते हैं। मुस्तफ़िजुर रहमान के बारे में बात करें, रिसेंट की फॉर्म इतनी अच्छी नहीं चल रही, काफ़ी टाइम से कोई विकेट तक नहीं निकाल पा रहे दोस्तों, सिंगल विकेट भी नहीं निकाल पाते। अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग कर रही है बांग्लादेश तो आप इनको रख सकते हो, अदरवाइज़ आप इनको ड्रॉप करके चल सकते हो दोस्तों, क्योंकि पहले बॉलिंग में ही डेथ में बॉलिंग डालेंगे तो वहाँ विकेट आपको निकाल के दे सकते हैं दोस्तों। बाकी यहाँ से मुजीबुर रहमान का आपके पास ऑप्शन होने वाला है, मुजीबुर रहमान को आप अपनी टीम में रख सकते हो, अच्छे प्लेयर है। अगर मैं परफॉर्मेंस के बारे में बात करूँ, किस टाइप का इनका जो है मुजीब का परफॉर्मेंस रहता है दोस्तों, अभी तक इस ग्राउंड में वैसे तो इन्होंने जो है 12 ओवर बॉलिंग करी है, जिसमें इन्होंने जो है चार विकेट निकाले और हेड टू हेड में 27 ओवर बॉलिंग करके इन्होंने 10 विकेट निकाले, तो इनका परफॉर्मेंस अच्छा रहता है बांग्लादेश के सामने। तस्कीन अहमद आपको नज़र आ सकते हैं दोस्तों, बैटिंग तो खैर बहुत नीचे हो जाती है, मेन तो बॉलर है, बॉलिंग में आपके लिए गेम चेंजर साबित हो सकते हैं, विकेट टेकर बॉलर है, हमेशा ऑलमोस्ट विकेट निकाल के देते, तो आप इनको अपनी टीम में लेके चल सकते हो। इस ग्राउंड पे इनका रिकॉर्ड भी अच्छा है, तीस ओवर इन्होंने बॉलिंग करी है और पंद्रह विकेट इन्होंने निकाले, तो इनका रिकॉर्ड अच्छा रहा है, मुझे लगता है आप लेके चल सकते हो। फजल हक फारूकी ओपन और डेथ में बॉलिंग करवाते हुए आपको नजर आने वाले, रख सकते हो, ट्राई कर सकते हो, आपके लिए एक अच्छे ऑप्शन हो जाते हैं, ठीक है। रिसेंट की परफॉर्मेंस भी अच्छी रही है। वहीं अगर यहाँ से किसी और के बारे में हम बात करें जो आपको इस मैच में नज़र आने वाला है दोस्तों, और उनको आप रख सकते हो। देखो यहाँ से हसन महमूद आपको इस मैच में खेलते हुए नज़र आ, आने वाले, ये भी एक विकेट टेकर बॉलर है दोस्तों। अभी तक अगर मैं बात करूँ इस ग्राउंड में, तो इस ग्राउंड में इन्होंने 12 ओवर बॉलिंग करी। अगर मैं 12 ओवर का ही बताऊँ आपको तो सात विकेट इन्होंने निकाला है। आप देख सकते हो परफॉर्मेंस इनका काफ़ी अच्छा रहा है। बाकी यहाँ से मुझे कोई खास ऑप्शन लगते नहीं है जो आपको इस मैच में नज़र आने वाले हो, जिनको आप अपनी टीम में लेके चल सकते हो। आप तस्कीन अहमद को अपनी टीम में लेके चल सकते हो दोस्तों, और यहाँ से फजल हक फारूकी को फ़िलहाल लेके चल सकते हो। कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में बात करें, शाकिब से अच्छा कोई कैप्टन वाइस कैप्टन मुझे लग नहीं रहा दोस्तों।
और वाइस कैप्टन राशिद खान से बढ़िया मुझे कोई लग नहीं रहा, क्योंकि दोनों ही आपको पॉइंट दे के ज़रूर जाते हैं। बाकी अगर आप कुछ डिफरेंट करना चाहते हो, मोहम्मद नबी एक अच्छे ऑप्शन बन सकते हैं इस मैच में दोस्तों। बाकी अगर बॉलिंग में जाना चाहो तो यहाँ से बांग्लादेश बॉलिंग करे तो उनके डेथ बॉलर को कर सकते हो, बाकी तो फजल हक फारूकी को भी कर सकते हो अगर अफगानिस्तान पहले बॉल करती है। फिलहाल ये हमारी टीम का प्रीव्यू आप देख सकते हो दोस्तों। आप इस टीम के साथ कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लीजिएगा। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी और टेलीग्राम का लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से आइए, लिंक पे क्लिक करिए और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। दोस्तों अगर आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री चाहिए small league head to head में, दस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री चाहिए small league head to head में, तो आपको कुछ नहीं करना, सिंपल सबसे पहले MyFab11 ऐप को डाउनलोड कर लेना है। लिंक आपको इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से आइए, लिंक पे क्लिक करिए और MyFab11 ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं मैच टाइम टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा और मैच टाइम एक्टिव रहिएगा।